आगे बढ़ते हैं। ये थोड़ा सा इसमें आपकी तवज्जो मतलूब है, ज़रा ध्यान से। हाँ, मरने वाला है, इसकी माँ है, इसका एक बाप है। और हम जो उसूल में दूर की जो मुअन्नस होती है, दूर की मुअन्नस या तो उम्मुल उम होती है जिसको हम कहते हैं nani, या उम्मुल अब होती है जिसको हम कहते हैं dadi. फ़राइज़ की इस्तिलाह में दोनों को एक लफ्ज़ से भी ताबीर करते हैं, वो है अलजद्दतु सहीहा। अलजद्दा अस्सहीहा, अलजद्दा अस्सहीहा, इसमें दोनों आते हैं, उम्मुल उम और उम्मुल अब। उसको एक लफ्ज़ में कहते हैं अलजद्दतु सहीहा। वो लफ्ज़ दोनों को शामिल कर लेता है। कौन होगी उम्मुल उम? ये है यहाँ पे, यहाँ पे उम्मुल उम। जितना भी ऊपर जाएं आप सबको उम्मुल उम कहेंगे, यानी मरने वाले की माँ की माँ। जितना भी ऊपर जाएं आप, कहीं भी पहुंच जाएं आप, इतना तो कोई रहता नहीं है, nani बहुत हो गया तो पर nani हो सकती है, लेकिन ये सब को क्या कहेंगे? मरने वाले की माँ की माँ। ये ये माँ है ना, इसकी माँ, माँ की सब माँ है। और इधर ये बाप है, माँ की माँ या बाप की माँ है ना, ये माँ है ये बाप है, माँ की माँ या बाप की माँ। ये देखें बाप की माँ, ये जहन में रखें। अलजद्दतु सहीहा कौन होती है? मरने वाले के माँ की माँ या मरने वाले के बाप की माँ। करीबी बाप है, उसकी माँ है तो ये इसकी dadi होगी, और ये भी इसका बाप है ना, ये नहीं होगा तो ये भी इसका बाप है, तो इसकी माँ भी, और dadi इसकी माँ भी, इसकी माँ भी वारिस हो सकती है, और ये भी इसका बाप है ना, तो इसकी माँ को भी कहेंगे मरने वाले के बाप की माँ। ये यहाँ का मसला तो साफ है, सब मुअन्नस है। यहाँ ज़रा ध्यान देना होगा आपको कि बाप की माँ या फिर दादा की माँ या फिर परदादा की माँ, हम्म, ये जहन में रखें। अब यहाँ ये इस तरह से जितना भी बढ़ते जाएगा बाप, सबकी माँ वारिस होती जाएगी, dadi बनती जाएगी। सिर्फ यही नहीं बल्कि अगर ये भी आगे बढ़ा सिलसिला, ये तो जैसे हमने यहाँ कहा Maiyyat की ये माँ है ना, ये Maiyyat की माँ है, तो इसकी माँ भी Maiyyat की माँ कहलाती है। तो जैसे ये बाप की माँ है तो फिर इसकी माँ भी बाप की माँ कहलाएगी। ये Maiyyat है ना ये, तो यहाँ बढ़ते गए ना, क्योंकि ये इसकी होगी माँ, तो ऊपर की सारी औरतें इसकी माँ कहलाएंगी। तो अगर इसकी ये माँ होगी तो इधर भी ऊपर जितना भी जाएंगे सब इसकी माँ कहलाएगी, जितना भी ऊपर जाएंगे आप। और ऐसे यहाँ भी, ऐसे यहाँ भी कंटिन्यू। इसमें अगर कहीं भी इस चैन में देखें, यहाँ पे, यहाँ पे ये बाप की माँ है, इस माँ का है बाप, ये बाप की माँ है, और फिर माँ का बाप, फिर बाप की माँ, ये अभी वारिस नहीं बन सकती है। मरने वाले इसकी माँ नहीं कहलाएगी। ये जो है ना, ये, ये इसको आप, इसको आप इसकी माँ नहीं बोल सकते, इसको आप इसकी, ये यहाँ पे मोअन्नस थी तो इसकी माँ बोल सकते थे, जैसे यहाँ ना कोई भी मोअन्नस है तो इसकी माँ होगी, तो ये बाप की माँ थी, ये इसके ऊपर मोअन्नस होती है, ये भी बाप की माँ कहलाती है। ये मुज़क्कर आ गया यहाँ पे, तो अब ये इसकी माँ हो गई, यानी माँ के बाप की माँ हो गई, इसकी माँ नहीं कहला सकती, बाप की माँ नहीं हो सकती यहाँ पे। ऐसे यहाँ भी बीच में कोई भी मुज़क्कर आ गया तो बाप की माँ नहीं कहलाएगी, समझ रहे हैं ये। अब इधर भी अगर कोई बाप आ गया, ये, ये जो सिलसिला था इसको माँ को हमने काट दिया, यहाँ पे अगर है बाप, अब देख रहे हैं ये फिर मरने वाले की माँ की माँ नहीं हो सकती, ये माँ की माँ नहीं है, इसकी माँ नहीं है, माँ की माँ है नहीं है, बल्कि ये किसकी माँ है, माँ के बाप की माँ है, यानी माँ की dadi है, मरने वाले के माँ की dadi है, माँ की माँ नहीं है। इसको समझने के लिए दो कायदा, मैं आपको दो उसूल बताता हूँ जिससे आप इधर कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। दो उसूल। नंबर एक, पहली चीज़ ये कि आप ये जहन में रखें कि इधर या इधर जो भी जद्दा होगी वो क्या होनी चाहिए, मरने वाले की माँ की माँ हो या मरने वाले के बाप की माँ हो, यानी वो ऐसी औरत हो जिसको हम मरने वाले के वालिद या वालिदा की माँ बोल सकें। लफ्ज़ माँ का इतलाक हो सकता हो, Maiyyat की वालिदा की माँ हो सकती हो या Maiyyat की वालिद की माँ हो सकती हो, ये एक उसूल। दूसरा, दूसरा ये आप उसका चैन चेक करें ऊपर से नीचे, जैसे।
जितनी भी ऊपर जद्दा हो उसका Maiyyat तक चैन देखें तो वारिस का जो चैन मुआरिस तक पहुंच रहा है उस चैन में मुज़क्कर के बाद कोई मुअन्नस नहीं आनी चाहिए। ये दूसरा उसूल है। उस चैन को आप चेक करें, उस चैन में अगर कहीं भी मुज़क्कर आया फिर मुअन्नस नहीं आनी चाहिए। मुज़क्कर नहीं है तो सिर्फ मुअन्नस ही जाए। जैसे ये देखें आप, इतनी दूर है ना, इसका पूरा चैन देखें आप, ये जो है ना ये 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 तो मुआरिस है ना, इसको आप छोड़ें, इसको लें, ये है वारिस, ये है मुआरिस। अब ये बीच का चैन देखना है, ये चैन है, इस चैन से ये पहुंच रही है। इस चैन में मुज़क्कर के बाद मुअन्नस नहीं आना चाहिए। यहाँ मुज़क्कर के बाद मुअन्नस है नहीं है, सब मुअन्नस ही है। कहीं भी ऐसा नहीं हुआ कि मुज़क्कर आया और फिर मुअन्नस आएगी, इसलिए ये वारिस होगी क्योंकि मुज़क्कर के बाद मुअन्नस नहीं है। मुज़क्कर के बाद मुअन्नस कैसे हो सकता है? यहाँ पे हम अब रख दें तो देखिए मुज़क्कर, मुज़क्कर के बाद मुअन्नस आ गई, फिर ये वारिस नहीं हो सकती। यहाँ भी आप देखें ये मुअर्रिस है और ये वारिस, इसका चैन चेक करें आप, यही चैन है ना, ये ये चैन है ना। आप देखें कहीं भी मुज़क्कर के बाद मुअन्नस नहीं है, ये मुअन्नस है, मुअन्नस के बाद मुअन्नस, यहाँ पे मुज़क्कर आ गया, अब आगे मुअन्नस नहीं, ये मुज़क्कर ही है। मुज़क्कर आया, इधर तो कोई मुज़क्कर शुरू में जो मैंने बताया था मुज़क्कर नहीं था, सिर्फ मुअन्नस थी। मुज़क्कर आते ही मुज़क्कर आ गया तो फिर ये मुअन्नस आ गई, इसलिए ये ख़त्म, वारिसीन की लिस्ट ही से बाहर। अब ये देखें कितनी दूर है, लेकिन इतना बड़ा चेन होने के बावजूद भी कहीं भी मुज़क्कर के बाद मुअन्नस नहीं आ रही, इसलिए वारिस है। ऐसे ये भी देख लें आप, हाँ, इसका पूरा चेन यही है। हाँ देखिए यहाँ मुज़क्कर आया ना, लेकिन मुज़क्कर के बाद मुअन्नस नहीं है, यही चैन है ना इसका, मुज़क्कर आया फिर मुअन्नस नहीं। तो दूसरा उसूल ये ज़हन में रखें कि वारिस का मुअर्रिस तक जो चैन है, वारिस की तरफ से मुअर्रिस को जो चैन आ रहा है, उस चैन में या तो कोई मुज़क्कर हो ही ना, या अगर मुज़क्कर हो तो उसके बाद मुअन्नस ना आने पाए। मुज़क्कर के बाद मुअन्नस आ गई तो ख़त्म। जैसे यहाँ पे देखो मुज़क्कर है ना, उसके बाद मुअन्नस आ गई, ख़त्म। हाँ
के बाद है आगे जो बोलना वो कैंसिल हो।
हाँ, ये वारिस है ना, ये मुअर्रिस है। वारिस से आप देखें चैन मुअर्रिस तक, तो वारिस से मुअर्रिस की तरफ जो चैन आ रहा है उस चैन में मुज़क्कर के बाद मुअन्नस ना आए, ये दूसरा उसूल है। पहला उसूल क्या बताया कि आप ज़रा गौर करें, उस पर ज़रा ध्यान दें कि ये जो औरत है, ये औरत मरने वाले के माँ की माँ बन सकती कि नहीं, या फिर मरने वाले के बाप की माँ बन सकती कि नहीं। अगर माँ बन सकती है तो वारिस है वो। ये पहला ज़ाब्ता है मालूम करने का, जद्दा सहीहा मालूम करने का पहला ज़ाब्ता है। और दूसरा ज़ाब्ता ये है कि जो जद्दा जितनी भी दूरी पर हो वहाँ से लेकर Maiyyat तक का उसका चैन चेक करें कि उस चैन में कोई मुज़क्कर है कि नहीं। अगर कोई मुज़क्कर नहीं तो वारिस है, और मुज़क्कर है तो उसके बाद मुअन्नस नहीं आना चाहिए, कितना भी लंबा चैन हो वो वारिस हो जाएगी। ये दो ज़ाब्ता है। तो अगर इन दो ज़ाब्तों से आप चेक करें और ये फाइनल हो जाए कि ये वारिस बनती है तो उसको क्या कहेंगे, अलजद्दतु सहीहा। और अगर बीच में कोई मुज़क्कर आ गया, जैसे यहाँ, यहाँ मुअन्नस के बाद मुज़क्कर आ गया, तो उसको क्या बोलते हैं, अलजद्दतुल फासिदा, उसको जद्दे फासिदा बोलते हैं, यानी वो वारिस नहीं होती है। समझ रहे? तो ये है अलजद्दा अस-सहीहा, उम्मुल उम या उम्मुल अब। अब हम पढ़ते हैं कि अलजद्दा सहीहा का हिस्सा क्या है। एक चीज़ और रहेगी, अगर इधर की nani है और इधर dadi है, दो है, दोनों हैं, nani भी है dadi भी है, तो इनको जो हिस्सा मिलता है मुश्तरका, ऐसा नहीं कि इनको अलग इनको अलग। जैसे किसी की दो Biwi हो तो वन फोर्थ या वन एट मिलता है, एक बटे चार या एक बटे आठ। तो एक बटे चार ऐसा नहीं कि दो Biwi है तो इसको भी एक बटे चार इसको भी एक बटे चार, ऐसा नहीं होता। या अगर Aulad की सूरत में Biwi है तो Biwi को एक बटे आठ है, तो दो Biwi है तो दोनों को एक बटे आठ, एक बटे आठ नहीं, एक बटे आठ पूरे ग्रुप को देंगे। तो अगर दो जद्दा एक साथ दो जद्दा है, यानी एक आदमी मर गया, उसकी nani भी है और उसकी dadi भी है, तो दोनों को मुश्तरका हिस्सा देंगे, अलग अलग नहीं देंगे। ये जहन में रखें, ये दूसरी चीज़ जहन में रखें। एक तीसरी चीज़ जो मैंने वादा किया था कि बाद में आपको समझाऊंगा, उसको भी हम देख लेते हैं। एक तीसरी चीज़ का वादा था कि आगे हम देखेंगे, वो क्या था? ये माँ है, ये बाप है, इसकी माँ वारिस होती है। मैंने आपको बताया था हज्ब की बहस में कि अगर ये माँ मौजूद होगी, ये, हाँ, क्योंकि ये इसके वास्ते से आ रही ना, ये होगी तो ये ब्लॉक हो जाएगी, हाँ। लेकिन यहाँ पे इसकी माँ ये इसी के वास्ते से आ रही है, ये इसी के वास्ते से है ना, लेकिन इसको भी हिस्सा मिलता है, इसको भी हिस्सा मिलता है, dadi को भी मिलता है, बाप को भी मिलता है, दोनों को। हालांकि हज्ब में उसूल वास्ता के तहत आपको बताया गया था कि अगर कोई शख्स, कोई वारिस किसी वास्ते से Maiyyat का रिश्तेदार बनता है तो वास्ता है तो फिर इसको नहीं मिलता है, क्योंकि असल में वो जो वास्ता ना उसी का हिस्सा इधर ट्रांसफ़र हो जाता है, वो नहीं होता ना तो उसका हिस्सा इसको आगे बढ़ जाता है। जैसे बाप है, बाप नहीं है तो उसी की सारी कंडीशन ट्रांसफ़र हो जाती है दादा को, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया ना।
लेकिन यहाँ पे देखें बाप को भी हिस्सा मिलता है और बाप की माँ को यानी dadi को भी हिस्सा मिलता है। तो यहाँ पे ऐसा क्यों है, यहाँ पे ये वास्ता इसको ब्लॉक क्यों नहीं करता, उसकी वजह क्या है? उसकी दो वजह। एक वजह सुनन अबी दाऊद की रवायत है कि अन्न Nabi सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जअल लिल जद्दति अस्सुदुस मा लम तकुन दूनहा उम्मुन। हदीस का मफहूम क्या है कि Allah के Nabi सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जद्दा को यानी जद्दा सहिया को एक बटे छः हिस्सा मुकर्रर किया है। कब? शर्त क्या है? माँ ना हो। एक ही शर्त लगाई है, माँ ना हो। ये नहीं कहा बाप ना हो, सिर्फ ये कहा है कि माँ ना हो। तो इसलिए हम उस हदीस की रोशनी में सिर्फ ये शर्त लगाएंगे कि माँ ना हो। माँ अगर होगी तो ना इसको मिलेगा ना इसको मिलेगा, माँ दोनों को महजूब कर देगी, इधर की nani को भी महजूब करेगी, उधर dadi को भी महजूब कर देगी। एक और वजह, ये तो हदीस की बात बता दिया, अब एक जो है और वजह, आप अकली तौर पर देखें तो भी ये ब्लॉक नहीं होनी चाहिए बाप के ज़रिए। क्यों? इसलिए कि ये जो हिस्सा पाती है, इसको जो हिस्सा मिलता है इस माँ को, ये बाप का हिस्सा नहीं मिलता है, इसका हिस्सा मिलता है। जो ट्रांसफ़र होता है ना, जैसे इधर अगर बाप होगा, इधर अगर बाप है, बाप ये नहीं है तो इसी का हिस्सा इसको मिलेगा ना, है ना। लेकिन ये जो माँ है ये इसका हिस्सा नहीं पा रही है, ये माँ इसका हिस्सा नहीं पा रही है, ये बाप का हिस्सा नहीं ले रही है। ये माँ को जो हिस्सा मिल रहा है ये बाप के हिस्से से नहीं मिल रहा है, इसको यहाँ का हिस्सा मिल रहा है माँ का। यानी माँ नहीं होती है ना तो ये हिस्सा इसको जाता है dadi को, और ये हिस्सा जाता है nani को। तो जब बाप का हिस्सा इसको नहीं मिल रहा है तो बाप इसको ब्लॉक भी नहीं कर सकता। क्यों ब्लॉक करेगा? यानी बाप की जगह पे वो नहीं आ रही है। वास्ता कब ब्लॉक करता है? जब कोई शख्स वास्ते की जगह पे आता है, तो वास्ता होगा तो उसको ब्लॉक कर देगा, क्योंकि इसके ये कुर्सी छोड़ेगा तभी उसको कुर्सी मिलेगी। और इसको जो माँ को जो हिस्सा मिला है इसका हिस्सा उठा के नहीं इसका रखा गया है, बल्कि इसका हिस्सा उठा के इसको दिया गया है, इसका। इसलिए बाप इसको ब्लॉक नहीं करेगा। हाँ ये ब्लॉक कर देगी, जबकि ये वास्ता भी नहीं उसका। ये उसको क्यों ब्लॉक करेगी? क्योंकि इसी का हिस्सा ये पाती है। तो जब ये ऑलरेडी पहले से मौजूद है तो इसको नहीं जा सकता। और ये भी क्या है, nani भी इसी का हिस्सा पाती है। तो nani या dadi को जो हिस्सा दिया जाता है वो माँ की अदम मौजूदगी में, माँ की गैर मौजूदगी में माँ का हिस्सा ही nani को और dadi को मिलता है। इसलिए माँ रहेगी तो दोनों ब्लॉक हो जाएंगे, क्योंकि दोनों को किसका हिस्सा मिलता है? माँ का।
तो ये दूसरी वजह है। अब हदीस से हटकर भी आप सोचें, अपनी अकल से भी सोचें, तो बाप इसको ब्लॉक नहीं कर सकता है, क्योंकि ये बाप का हिस्सा नहीं ले रही है कि बाप आ गया तो अपना हिस्सा वो ले लिया, अब तुम जाओ। ये इधर का हिस्सा ले रही है, तो इसका बाप से क्या ताल्लुक है? तो इसलिए जब ये इधर का हिस्सा ले रही है तो फिर ये इसको ब्लॉक करेगी, बाप नहीं ब्लॉक करेगा। ये जो मैंने कहा था ना कि बाद में बताऊंगा क्यों ये बाप इसको ब्लॉक नहीं करता, तो ये दो वजह है ब्लॉक ना करने की। एक तो वाज़ेह हदीस है और दूसरा ये है कि दादी बाप का हिस्सा नहीं लेती है, माँ का हिस्सा लेती है, इसलिए माँ ही उसको ब्लॉक कर सकती है, बाप ब्लॉक नहीं कर सकता। ये तीसरी बात समझ लिया आपने। अब आइए इसका वो देखते हैं। ये समझने के लिए थोड़ा सा इसमें झमेला है, इतना तफसील है, बाकी इनके हिस्सों में ऐसी कोई बात नहीं है, बहुत ही मुख्तसर है। दो ही हालत हो सकती है। पहली हालत क्या होगी? महजूब, ब्लॉक। कौन ब्लॉक करेगी? हाँ हाँ, माँ मौजूद हो या करीबी जद्दा मौजूद हो, जद्दा ब्लॉक हो जाएगी। जद्दा में ऊपर तक हम मान रहे हैं, जितना भी ऊपर हो, तो अगर माँ है तो माँ इसको ब्लॉक कर देगी। और जद्दा बहुत दूर की है, जैसे पर nani है, पर nani, तो nani उसको ब्लॉक कर देगी। ये जो हमने लिखा ना, या करीबी जद्दा मौजूद हो, करीबी जद्दा मतलब माँ तो नहीं है लेकिन nani है, तो फिर पर nani को नहीं मिलेगा, nani है तो पर nani को नहीं मिलेगा। तो महजूब है। पहली हालत क्या है? महजूब। महजूब कब होगी? जद्दा कब महजूब होगी? जब माँ मौजूद हो या करीबी जद्दा मौजूद हो। और अगर ऐसा नहीं है तो वन सिक्स, माँ मौजूद ना हो या करीबी जद्दा मौजूद ना हो, ये उस सूरत में जब जद्दा दूर की हो तो उससे करीब की कोई जद्दा मौजूद ना हो। ये दो ही चीज़ें। मिसाल एक दो देख ले। इसकी Biwi है और इसकी माँ है और उम्मुल उम है और अब है, मान लीजिए, हाँ? ज़ौजा को कितना? एक बटा चार। माँ को कितना? एक बटा तीन। उम्मुल उम बोलो, बाप को कितना? बाकी। और मिसाल देखते हैं। ये माँ है और उम्मुल उम नहीं, उम्मुल अब है, आम शकीक है। ज़ौजा को एक बटे चार, माँ को एक बटा तीन, उम्मुल अब को बोलो बाकी सगा चचा को। उम्मुल उम अख शकीक है मान लीजिए, Biwi को कितना? एक बटा चार, nani को वन सिक्स, बाकी। उम्मुल अब dadi है, ज़ौजा को एक बटे चार, उम्मुल अब को एक बटे छः, अख शकीक को बाकी। उम्मुल उम, उम्मुल अब nani है, dadi है और सगा भाई है, Biwi को कितना? एक बटे चार, nani को हाँ दोनों को वन सिक्स। ये जहन में रखें आप, ये दोनों एक साथ आ गई तो दोनों को वन सिक्स। और फिर जो बचेगा वो यहाँ तक, यहाँ तक उसूल की बहस ख़त्म।